हाई फ्रेंड मैं आज आप लोगों को अपनी आइब्रो कैसे धागा चलाते हैं इसके बारे में बताऊंगी और इस वीडियो को देखना ना भूलें ऐसे लाइक सियर सब्सक्राइब परें जैसे आपका पालर बहुत दूर है और अमरजंसी में आपको आइब्रो में बाल सकते हो इसको बोलते हैं सेल्फ आइब्रो यह वाली और देखिए जो इतना बड़ा है इस धागे को में कम से कम इतना निकाल रही हूं इसमें है हमारा एक गिप दो उंगल मतलब इतना और दो उंगल में ने फाल्टू रखा हुआ है यह चीज है और इसी को मैं इतना तोड इसमें गांठ लगा ले रही हूं यहां पर अभी मैं आपको यह बताऊंगी कि धागा कैसे चलाते हैं यह सिखाऊंगी आपको और जब फिर दुबारे बताऊंगी तो इसको मैं बाल कैसे निकालते हैं इसके बारे में बताऊंगी यह फर्स्ट वाला स्टेप है यह दोनों ऐसे हमरे और दोनों आंगला को आपको आपस में एसे रखना है और इसको दय हातों में बल देना है 3-4 वड़ा एक दो, 3, 4 और फिर दोनों हातों को आपको नीचे रखना है और जो यह अंगली और अंगुठा है इसी ही ज़नी ज़्यादा आपको धागा चलाना आएगा यह कर देखिये एक हाथ हमने बं कर रहा है और एक आथ हमने खोल जहाया है यह बं कर रहे है है यह ठोल ठीक करने हम और ऐते ही प्रैक्टिस हम परे यह करने ही पड़े लिगूपर जितना इतने ही प्रा स्प्रक्टिस करें एपक्षट हम अच्छा धागा चलाना करें, और देखते पहां है पहले आपसे सलो चले गार जब धागा विल्कूल आपका फसने लगता है दीच में दागा फसने लगता है देखें दोनों हातो को अच्छा रहा है आपको पता चल जाएगा ये इसको बिल्कुल ही दोनों अंगुठे ज़्यादा इसमें लगाने पड़ते हैं हमें ये देखिए मैं ऐसे से करके चला रही हूँ जब उमारत आगा अच्छा चलने लगेगा तो ये बिल्कुल ही फास्ट चलता है ये देखिए फिर हम इसको एक बार इतर को गुमाएंगे एक बार हम इतर को गुमाएंगे एक बार हम इतर को गुमाएंगे एक बार हम इतर को ये देखिए आपको ये अंगलियों की ही प्रेक्टिस है पहले जब तक हमें धागा चलाना नहीं आएगा तो हमारे बाल बिल्कुल ही नहीं नि आपको कम से कम एकफता दागा चलाना पड़ेगा उसके बाद ही आपको अपने आइब्रो में बाल निकालने आएंगे जब प्रैक्टिस नहीं करोगे तो नहीं आएगा आपको जादे से जादे प्रैक्टिस करो एक गंडा टाइम निकालगे आपको बहुत घर में बनाने के लिए बहुत आसान तरीका है आप घर में बैठे बैठे भी बना सकते हो और पैन भी नहीं होता, अपने हाथूसे बनाने में बिल्कुल भी दरद नहीं होता दूसरों के हाथों से बनाने में थोड़ा सा दरद होता है यह हमारा पूरा complete हो गया है और यह वीडियो कैसी लगी? इसे like, share और subscribe करें झाल झाल